उत्तरकाशी में रेस्क्यू का आखरी राउंड चल रहा है अब 2 से 3 मीटर की ड्रिलिंग बाकी है उमीद है कि कुछ देर में खुश खबरी आ सकती है मजदूरों को जल्द अस्पताल ले जाने के लिए ग्रीन कॉरिडॉर बनाने का काम पूरा हो गया है आपको बता दे उत्तरकाशी में सुरंग में फसे 41 मजदूरों को आज सत्रवा दिन है अब मैनुवल और वर्टिकल ड्रिलिंग की जा रही है हालकि मौसम बड़ी चुनौ के बावजूद सरकार उन्हें सुरक्षित बाहर निकालने के लिए मजबूती से खड़ी है इसी बीच आपको ये भी बता दे कि उत्तरकाशी में आज हलकी बारिश भी हुई है इतना ही नहीं सिलक्यारा सुरंग की आज सुबह की तस्वीरे आप देख सकते हैं सुरंग के अंदर मैनुवल ड्रीलिंग चल रही है और पाइप को धकेलने के लिए अगर मशीन का उप्योग किया जा रहा है अब तक करीब 2 मीटर मैनुवल ड्रीलिंग का काम पूरा हो चुका है इतना ही नहीं आपको ये एक अपडेट ये भी बता दे कि माइक्रो टर्नलिंग विश अब ये 2 से 3 मीटर खोदा गया अब तक 50 मीटर से जादा की ड्रीलिंग हो चुकी है अगर कोई अर्चन सामने नहीं आई तो अगले 24 घंटे के भीतर रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा हो सकता है इसी बीच ये भी बता दे पूरी रात मैनुवल ड्रीलिंग का काम चला पिछले चौदा घंटों में 5 मीटर से जादा की मैनुवल ड्रीलिंग करने में काम्याबी मिली एक दशमला 2 मीटर चौडी वाली वार्टिकल ड्रीलिंग भी अब तक 40 मीटर से जादा हो चुकी है जिसके जर्ये लोगों को बाहर निकालने का रास्ता बन रहा है इसे 86 मीटर तक ड् चुके हैं रेल होल माइनिंग कर रहे मजदूरों ने कहा कि उमीद है कि काम जल्द ही पूरा हो जाएगा वीडियो डेस्क अमरुचाला डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें